Welcome to my channel rjvegkitchen. आज हम बनाएंगे sarson ka saag। तो उसके लिए मैंने यहाँ पर सरसों ले ली है और थोड़ी सी ली है पालक। जितनी हमने सरसों ली है उसकी आधी हमने पालक ली है। आप इसमें और भी हरी सब्जियाँ यूज़ कर सकते हैं। बहुत ही टेस्टी साग बन के तैयार होता है। दो हिस्से हमने सरसों के लिए थे वो काट लिए हैं और यहाँ पर एक हिस्सा पालक है वो भी काट के ले लिया है। अब इस सारे के सारे हरी सब्जी को हमें डाल देना है एक कुकर में। कुकर में डाल देंगे और साथ में डाल देंगे थोड़ा सा नमक। नमक भी डाल दिया और थोड़ी सी हरी मिर्च और धनिया की पत्तियाँ, थोड़ा सा पानी डाल के इसको हम तीन से चार सीटी अच्छे से लगा लेंगे। तो तीन से चार सीटी अच्छे से आ चुकी है और हमारे यहाँ पर साग जो है भरा भरा था और वो बिल्कुल तले में जा चुका है, देखिए, और ये बहुत अच्छे से पक चुका है। अब हम इसको ग्राइंड करके ले लेंगे। और यहाँ पर मैंने एक कढ़ाई ली है, उसमें मैं डाल रही हूँ थोड़ा सा घी और थोड़ा सा ऑयल। पहले मैंने घी डाला और अब मैं ऑयल डाल रही हूँ। ऑयल गर्म होने पर हम उसमें डाल देंगे जीरा। आप चाहे तो इसमें पूरी तरह ऑयल भी ले सकते हैं। जीरा को थोड़ा ज़्यादा डालेंगे क्योंकि जीरे से बहुत ही अच्छा फ्लेवर आता है हमारे साग में। अब हमें डाल देनी है इस पर बारीक कटी हुई लहसुन। लहसुन थोड़ा ज़्यादा ज़्यादा डालेंगे, बहुत बारीक चॉप करके ली है। और थोड़ी सी डाल रही हूँ अदरक। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है ज़्यादा ज़्यादा लहसुन और अदरक डालने से। हल्का सा क्रंच हो जाए इसलिए थोड़ा सा चला देते हैं इसे। अब हम डालेंगे इसमें हरी मिर्च और थोड़ा सा रोस्ट करने के बाद उसमें बारीक कटी हुई प्याज डाल देंगे और कलर चेंज होने तक पकाएंगे। प्याज जल्दी पक जाए इसलिए थोड़ा सा उसमें नमक डालते थे। मैंने एक चम्मच नमक डाला है, पर ध्यान देना है कि हमने पहले भी साग में नमक डाला है इसलिए हम यहाँ पर नमक उसी अकॉर्डिंग करेंगे, नहीं तो नमक ज़्यादा हो जाएगा। अब ग्राइंडर में हम साग ठंडा हो गया है तो साग को डाल देते हैं, लेकिन हल्का हल्की भाप अभी भी हमारे साग से आ रही है इसलिए हम ठंडा पानी इसमें डाल देंगे तो ये मेंटेन हो जाएगा। इसको ग्राइंड करके ले लिया है मैंने, देखिए ये तो बहुत ही अच्छा टेक्सचर आ रहा है अभी से। अब हमारे यहाँ पर मसाला भी अच्छे से भुन चुका है और अब मैं इसमें डालती हूँ एक चम्मच लाल मिर्च, एक चौथाई चम्मच हल्दी, एक चम्मच गरम मसाला और एक चम्मच धनिया पाउडर। थोड़ी सी कसूरी मेथी क्रश करके डाल दी है। धीमी धीमी फ्लेम पे पकाएंगे। थोड़ी सी डाल देंगे स्प्रिंग ऑनियन। बहुत अच्छा फ्लेवर आता है हमारे साग में स्प्रिंग ऑनियन का। इसको हमें बहुत ज़्यादा पकाना नहीं है, बस हल्का सा सॉफ्ट करना है। अब हम इसमें डाल देंगे हमारे साग का पेस्ट जो हमने बना के तैयार करा है। अच्छे से साग को मसालों के साथ मिक्स कर लेंगे और फिर उसमें डाल देंगे हम मक्के का आटा। मैंने यहाँ पर टू टेबल स्पून मक्के का आटा डाला है। पहले एक बार डालेंगे, उसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे और फिर दूसरी बार डालेंगे, फिर उसको मिक्स करेंगे। एक साथ ज़्यादा नहीं डालेंगे, नहीं तो उसे लम्स पड़ने की संभावना रहती है।
और अब हमें साग के साथ मक्के के आटे को दो से तीन अच्छी तरह उबाल आने तक पकाना है। जैसे जैसे साग का कलर डल होने लगेगा वैसे वैसे हमारा साग पकने लगेगा और टेस्टी बनता जाएगा। तो देखिए हमारे साग का कलर काफ़ी हद तक डल हो गया है और हमारा साग जो है वो पूरी तरीके से बन के तैयार हो गया है। और हम हम करते हैं इसके तड़के की तैयारी। तड़के के लिए मैंने यहाँ पर एक पैन ले लिया है, तड़का पैन। उसमें वन टेबल स्पून घी डाल के उसको मेल्ट होने दूँगी और फिर उसमें डालूँगी जीरा। खूब सारा जीरा डालना है, थोड़ी सी हरी मिर्च और लहसुन। तड़का तैयार है, अब हम उसे अपने साग में डाल देते हैं। और यहाँ पर हमारा पंजाबी स्टाइल साग बनके तैयार है सरसों का। बहुत टेस्टी साग बना है। रेसिपी पसंद आई है तो चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में। Thank you.